Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ नवरात्रि स्पेशल छोले, क्योंकि हमने इनको बिना लहसुन प्याज के बनाया है और घर में जब भी कोई कथा या पूजा होती है तो हम बिना लहसुन प्याज का खाना बनाते हैं। इनको हम बहुत ही सिंपल तरीके से बनाएँगे और इनको बनाने में हम बहुत ही कम मसालों का यूज करने वाले हैं। आप देख सकते हैं कितने अच्छे छोले बने हैं। चलिए फिर शुरू करते हैं। छोले बनाने के लिए हमने एक कप छोले लिए हैं, जिनको हम काबुली चने भी बोलते हैं। ये मैंने थोड़े छोटे साइज़ के लिए हैं। इनको हमने अच्छे से धोकर रात भर पानी में भिगोकर रख दिया था और ये फूल कर डबल हो गए हैं। आप देख ही रहे हैं। आप इनको कम से कम छः सात घंटे के लिए पानी में भिगोकर ज़रूर रखें। एक कप छोलों को आप तीन से चार लोगों के लिए तैयार कर सकते हैं। सबसे पहले हम गैस पर एक कुकर रखेंगे और इसमें डालेंगे एक कड़छी तेल। तेल को गर्म होने देते हैं, तब तक इसके लिए मसाला तैयार करेंगे। ये हमने एक कटोरी ली है, इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्च। लाल मिर्च आप इसमें कमी डालें क्योंकि बाद में हम इसमें हरी मिर्च भी डालने वाले हैं। एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और दो चम्मच Chana masala डालेंगे। मसालों को मिला लेते हैं। इधर तेल भी अच्छे से गर्म हो गया है। ये हमने तीन टमाटर लिए हैं जिनका हमने पेस्ट बना लिया है। इसमें हम तीन बड़े साइज़ के टमाटर डालने वाले हैं क्योंकि छोले ना थोड़े खट्टे से ही अच्छे लगते हैं और हम इसमें कोई अनारदाना या अमचूर पाउडर नहीं डालने वाले हैं, इसलिए मैंने तीन बड़े साइज़ के टमाटर लिए हैं। टमाटर को डाल देते हैं। अब इसमें डालेंगे मसाले जिनको हमने मिलाकर रखा था, इनको भी अच्छे से मिलाएँगे और अब हम इस मसाले को भूनेंगे। मसालों का अच्छे से भुना हुआ होना बहुत ज़रूरी है। जब तक मसाले अच्छे से नहीं भूनते तब तक हमारी सब्ज़ी का कलर भी नहीं आता और सब्ज़ी का टेस्ट भी नहीं आता, इसलिए आप इसको इसी तरह से चार से पाँच मिनट भूनें। जब तक मसाले तेल ना छोड़ने लगे हम इनको तब तक भूनेंगे। ये देखिए मसाले भुनना शुरू हो गए हैं। अभी हम इनको एक मिनट और भूनेंगे। मसालों ने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है, इसका मतलब ये अच्छे से भुन गए हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे छोले, इनको भी मिला लेते हैं और इनको हम इसी तरह से दो मिनट तक भून लेंगे। आप इनको इसी तरह से दो मिनट तक भूनें।
इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे पानी। ये हमने एक कप छोले लिए थे तो हम इसमें चार कप पानी डालेंगे। आप इस स्टेज पर नमक मिर्च भी चेक कर लें, अगर नमक मिर्च कम है तो आप इसमें अभी नमक मिर्च भी डाल सकते हैं। अच्छे से मिलाने के बाद कुकर का ढक्कन बंद करेंगे और इसमें हम चार से पाँच स्टीम लगवाएँगे। ये मैंने इसमें पाँच स्टीम लगवाई है। कुकर ठंडा हो गया है, खोल कर देख लेते हैं। देखने से तो लग रहे हैं कि छोले बन गए हैं, लेकिन फिर भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ये अच्छे से गल गए हैं। अगर आपको लगे छोले गले नहीं तो आप इसमें एक से दो स्टीम और लगवा सकते हैं। चलिए फिर इसके लिए तड़का तैयार करते हैं। ये हमने गैस पर एक कढ़ाई रखी है, इसमें डालेंगे एक कड़छी तेल। आप इसमें तेल की जगह घी भी डाल सकते हैं। तेल को अच्छे से गर्म होने दें। अब इसमें डालेंगे एक दालचीनी का टुकड़ा, एक तेज पत्ता, छः से सात काली मिर्च, साथ ही एक चम्मच जीरा डालेंगे और गैस को आप मीडियम फ्लेम पर रखिए जिससे मसाले जले नहीं। और इसके साथ ही हमने इसमें दो हरी मिर्च डाली है, जिनको हमने कुछ इस तरह से काट लिया है। इनको अच्छे से भूनेंगे। जीरा और मसाले अच्छे से हो गए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे छोले। ये देखिए, अगर आपको लगे छोले थोड़े पतले हैं तो आप इसको थोड़ी देर तक पका लें। वैसे छोले रखने के बाद भी टाइट होते हैं, इसलिए आप इनको थोड़ा सा पतला ही रखें। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटी चम्मच Garam masala, इसको भी मिला लेते हैं। और साथ ही मैंने इसमें डाली है थोड़ी सी Kasuri methi। और छोले लगभग बनकर तैयार हैं। इसको मैंने पाँच मिनट पकाया है, इनको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि छोले अच्छे से बन चुके हैं। गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। अब इसमें डालेंगे बारीक कटा हरा धनिया। और ये देखिए छोले बनकर तैयार हैं। इनको बनाना बहुत ही आसान है, आप इनको एक बार ज़रूर ट्राई करें।
अब हम इनको गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप इनको पूरी के साथ, पराठों के साथ, चावल के साथ, किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और मेरी वीडियो को फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करें। और ये देखिए छोले बनकर तैयार हैं। मिलती हूँ फिर किसी नई डिश के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।